देखिए ये आप लोग क्या है ना बिके हुए हैं तो आप लोगों को सब हर जगह गुलाबी गुलाबी दिखता है।
हमें ये बताओ कि महँगाई
कंगना रनावत को तो 18 साल अभी आज़ादी मिले ही नहीं हुआ वो वोट, वोट कहाँ से दे रही है? अब की बार चुनाव क्यों लड़ रही है वो?
गली गली भटकता इस गर्मी से बेहाल बोल रहा हूँ। गली गली भटकता इस गर्मी से बेहाल बोल रहा हूँ। मैं मोदी का पत्रकार बोल रहा हूँ। तो अब क्या ही बताऊँ उन, उन
नहीं आप बताइए देश कब आज़ाद हुआ था?
हम तो हम तो उन्नीस सौ सैंतालीस का मानते पर आप आप
अच्छा आप तो कांग्रेसी हैं। आज आज़ाद भारत का पहला प्रधानमंत्री कौन था बताना?
नहीं नेहरू जी थे।
मैंने कंगना रनौत की वीडियो देखी है सुबह सुभाष
और सही रूप से देश में आज़ादी कब आई?
2014 में।
अब कंगना रनावत जी ऐसे लोग जब संसद के अंदर जाएँगे तो महँगाई बेरोजगारी पर कैसे आंकलन करेंगे?
अरे मालिक हमें ये बताओ कि महँगाई
कंगना रनावत
नमस्कार दोस्तों मैं अनुराग ओझा। कैसे हैं आप लोग? ठीक ही होंगे। आज हमारे साथ दो खास मेहमान मौजूद हैं अमित जेपी शुक्ला जी और सोमवीर जी। काफ़ी कट्टावर नेता हैं अपने आप में और सत्ता की आँख में आँख डालकर सवाल पूछते हैं। लेकिन जो आज की मीडिया है कुछ चढ़ चमुकम करने लगी है। आज की जो मीडिया है किस प्रकार से सवाल पूछती है आज मैं अमीश देवगन सुधीर चौधरी और रूबिका लियाकत जैसे ही सवाल इन दो दिग्गज नेताओं से पूछने जा रहा हूँ। आप लोग इस बातचीत पर बने रहिए और किस प्रकार की मीडिया है इन्हीं से जानते हैं। आज की मीडिया को लेकर शुक्ला जी आप क्या सोचते हैं?
मीडिया को एक सीधे शब्द में कह दिया जाए तो मीडिया को ही कह देना चाहिए कि मैं भाजपा का पत्रकार हूँ। जो भा, भाजपा का परिवार चल रहा है वैसे ये कहना चाहिए कि मैं भाजपा का पत्रकार हूँ। और मीडिया कहाँ हमें कुछ दिखा रही है? मीडिया दिखाने का काम थोड़ी कर रही है। मीडिया तो दबाने का काम कर रही है। हर स्तंभ पे हमें दबाने की पूरी कोशिश कर रही है कि जो महँगाई है, बेरोजगारी है, जो मुद्दे हैं, मुद्दों से भटका रही है। हमारे मोदी जी इस समय साउथ इंडिया भ्रमण कर रहे हैं, लेकिन मणिपुर नहीं जा रहे हैं।
अरे मणिपुर में क्या रखा है भाई?
मणिपुर में रखा कुछ नहीं है ना, तभी तो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं ना वहाँ से।
हाँ तो फिर मणिपुर में कुछ नहीं है तो क्या ज़रूरत है वहाँ पे जाने की? और ये कांग्रेस के नेता हैं, कांग्रेस को मीडिया इसलिए नहीं दिखाएगी क्योंकि इंदिरा जी ने इमरजेंसी लगाकर पत्रकारों को जेल में डालने का काम किया था। नहीं दिखाएगी मीडिया आपको।
नहीं मोदी जी तो कम से कम अघोषित इमरजेंसी लगा रहे हैं ना। इंदिरा जी ने तो इमरजेंसी लगाई उसके बाद से इंदिरा जी ने बोला कि इसके ये हालाँकि समय की दरकार थी लेकिन इसके एग्जीक्यूशन में कुछ गलतियाँ हुई है। इंदिरा जी ने वो ओपनली स्वीकारा था। लेकिन मोदी जी जो अघोषित रूप से इमरजेंसी लगा रहे हैं इस देश में हर तरह से तालाबंदी करने का काम नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। आज आप मुझे बताइए कौन सा लोकतांत्रिक स्तंभ है देश में जो कैद नहीं है? सबसे चौथा जो मज़बूत स्तंभ माना जाता है मीडिया। आज आज
अरे मोदी जी के सरकार में चीन, पाकिस्तान, अमेरिका थर थर कांपता है। मोदी जी फ़ोन कर देते हैं युद्ध रुक जाता है। आपकी सरकार में कितने युद्ध रुके हैं?
देखिए ये आप लोग क्या है ना बिके हुए हैं तो आप लोगों को सब हर जगह गुलाबी गुलाबी दिखता है। आप भाजपा की गोद में खेल रहे हैं सब तो आपको हर जगह गुलाबी माहौल दिखता है। आपको देश की बेरोजगारी नहीं दिखती आप आपको देश की महँगाई नहीं दिखती आपको आप
अरे महँगाई नहीं है, बेरोजगारी नहीं है इस देश में।
आ, आपको आपको मणिपुर की जो रेड करवाई जा रही है वो नहीं दिखती। तो ये आप सबकी समस्या है।
अरे हम लोग इजराइल गए थे, आपको नहीं मालूम है?
तो लद्दाख भी चले जाओ महाराज, मणिपुर भी चले जाओ, अरुणाचल प्रदेश भी चले जाओ।
क्यों नहीं जा रहे हो? वो सोनम वांगचुक जी वहाँ पे एक महीने से बैठे हैं क्यों नहीं जा रहे हो वहाँ पे?
तीस
अरे वो कांग्रेस का आदमी है।
नहीं वो तो बीजेपी वो तो मोदी जी को 370 हटाने पर इतनी तारीफें करता था।
वो तारीफ़ की थी, लोग कह रहे हैं कि वो बीजेपी का कांग्रेस का आदमी है।
कांग्रेसी मानसिकता है उसकी।
तो चलिए कांग्रेस के आदमी मान लिया, आप चले जाओ ना, बता तो रहे हैं वो कई, कई दशकों से चीन अपनी प्रगति पे है और अपने
अरे मोदी जी प्रचार करेंगे, वहाँ पे जाएँगे, वहाँ क्या है, लद्दाख में क्या है?
आप तो जा सकते हैं, पत्रकार तो जा सकते हैं, पत्रकार तो जा सकते हैं।
पत्रकार इजराइल जा रहा है, पता है आपको कुछ?
तो फिर कहिए ना बिका हुआ पत्रकार जा रहा है।
जा रहा है बोलिए क्यों नहीं बोल रहे हैं आप?
अच्छा, आप मानते हैं कि जो पत्रकार वास्तविक मुद्दों पर सवाल पूछता है वो बिका हुआ है? हम लोग कहते हैं देश में बेरोजगारी नहीं है, मीडिया जितना बड़की मीडिया है सब कहती है बेरोजगारी नहीं
आपके लिए
नहीं बेरोजगारी तो बिल नहीं बे, बेरोजगारी तो नहीं है।
है, आप लोगों को बेरोजगारी दिखती है सिर्फ।
आपके लिए ये वास्तविक मुद्दे हैं कि देश में बेरोजगारी नहीं है मैं मैं नहीं है।
नहीं है भाई। अरे अगर बेरोजगारी होती, भुखमरी होती तो मोदी जी जीत रहे होते। देश का युवा मोदी जी के साथ में खड़ा है।
वो जीत वो काट की आंडी एक दो बार चढ़ चुकी है ना आप चौबीस में देखिएगा आप फिर से आ रहे हैं या नहीं।
वो तो कह रहे हैं कि फिर एक बार मोदी सरकार।
अरे वो तो कहते रहते हैं उनके वो तो पता नहीं क्या क्या कहते हैं वो तो
क्या क्या
नौ जिलों के अंदर
वो तो हेलीकॉप्टर से बाय रोड आ जाते हैं वो बादलों में जहाज़ छुपा देते हैं गट
कहते हैं वैसे? मोदी जी ने हवाई चप्पल पहनने वालों को हवाई जहाज़ में बैठा दिया।
अरे वो तो गटर की गैस से भी चाय बना लेते हैं उनका क्या है वो तो कहते रहते हैं उनके कहने पे मत जाइए आप।
तो आप क्या कहना चाहते हैं कि हम लोग वो गटर के गैस वाली चाय पी के आए हैं?
शायद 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 अगर आप स्वीकार रहे हैं तो शायद शायद।
मतलब पत्रकार उस गटर के गैस की चाय पीता है?
नहीं, चाय पी के नहीं आया, दलाली खा के आया है। क्योंकि रोज़गार उसी को तो नहीं दिखाई दे रहा है, जो कह रहा है रोज़गार क्यों नहीं है, तो रोज़गार दलालों के पास है, दबा के दलाली ले रहे हैं, वहाँ न्यूज़ दिखा रहे हैं जहाँ दिखानी नहीं चाहिए।
हम्म।
दिखाओ ना हमें, क्यों नहीं दिखा रहे हो अरुणाचल प्रदेश, क्यों नहीं दिखा रहे लद्दाख, और क्यों नहीं दिखा रहे मोदी जी की वो लाल आंख कि चाइना पीछे भगता हुआ जा रहा है, हर बार पाकिस्तान को ही घेरोगे।
राहुल जी मोदी जी से डरते हैं, थर थर कांप जाते हैं संसद के अंदर।
आपके सपनों में कांपते हैं हकीकत में कोई नहीं कांपते हैं वो आपके सपनों में कांपते हैं।
वो सही बात है, कांप गए थे ना तभी सदस्यता रद्द करवा दी थी, कांप गए थे ना तभी सौ से ज़्यादा सांसदों को संसद का बाहर बाहर का रास्ता दिखा दिया था, कांप गए थे ना तभी अपनी पार्टी के अंदर एक एक करके सबको बुला रहे हैं।
हम्म। हम्म।
वो सच में कांपते हैं, राहुल गांधी सच में कांपते हैं।
अच्छा, मतलब आप कहना चाहते हैं मोदी जी अपनी पार्टी में अल्पसंख्यक हो जाएँगे?
हो चुके हैं, सौ से ज़्यादा उनके सांसद इस समय कांग्रेस के हैं, अब बीजेपी पार्टी के अंदर बचा ही कौन है?
देखिए कांग्रेस मुक्त करते करते भारतीय जनता पार्टी आज कांग्रेस युक्त हो चुकी है। सब उन्होंने कांग्रेस वाले हैं जो वो अपने आप में भर लिए हैं। मुझे ये बताइए जो राज्यसभा कांग्रेस वालों को अपने में शामिल करके पकड़ पकड़ के राज्यसभा देना है क्या भाजपा में कोई ऐसा लायक कार्यकर्ता नहीं है जिसको वो राज्यसभा भेज सकें? उसके लिए भी उन्हें कांग्रेस के लोग चाहिए राज्यसभा भेजने के लिए।
आपका नेता इतना कमज़ोर क्यों है कि वो भाजपा में चला जाता है?
नहीं हमारा नेता तो मौका परस्त है हम तो ऐसे करें हमारे तो मौका परस्त लोग हैं।
नेता कमज़ोर नहीं है, नेता कमज़ोर नहीं है।
ईडी से डर लगता है ना आपको?
हाँ बिल्कुल, ये बोलिए ना।
ईडी से डर लगता है?
नहीं
सुनिए, मैं अमित
अच्छा सर
हमें नहीं लगता।
अमित जेपी शुक्ला भाजपा के
एक मिनट, ए सर सर आपसे
जी।
भाजपा के समर्थन में पोस्ट दे सकता है, भाजपा के समर्थन में बात कह सकता है, पता है कब? या तो उसके घर में करोड़ों रुपए आ गया होगा या ईडी सीबीआई का समन आ गया होगा।
ईडी और सीबीआई आपके ऊपर सोमवीर जी बैठेगी तो आप बीजेपी की सदस्यता लेंगे या नहीं?
नहीं लेंगे बिल्कुल नहीं लेंगे।
हमारे ऊपर तो पहले भी हमले हो चुके हैं, पहले भी इतनी चीज़ें झेल चुके हैं हम तो, इतने मुकदमे अब झेल रहे हैं इनसे प्रदर्शनों में। लेकिन हम वो मौका परस्त लोग नहीं है, हम वैचारिक रूप से और विचारधारा से हमारा नाता है, हमारा गांधीवाद से नाता है, इसलिए हम कांग्रेस पार्टी में है। हम मौका परस्त नहीं है कि हमें आज अवसर नहीं दे रही पार्टी तो हम जाके भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लें।
अरे आप भी जाएँगे महाराज।
अरे आपके सपनों में जाएँगे, आपने क्या है ना ऐसे लोग देखे हैं जाते हुए, तो इसलिए आपकी धारणा वो हो गई है।
अरे वो भी राष्ट्रीय प्रवक्ता थे जो चले गए हैं।
गौरव वल्लभ जी की बात कर रहे हैं, अभी क्या है ना आप लोगों की जेबें भरी हुई हैं तो आपको सब हरा ही, सावन के अंधे को सब <laughs> हरा ही हरा दिखता है।
जी।
अब आप लोगों की जेबें भरी हुई हैं तो यही दिखता है आप लोगों को बस।
आप कब जा रहे हैं महाराज?
कहाँ?
वहीं पे।
हम तो चार जून को जा रहे हैं। चार जून को जा रहे हैं, सात लोक कल्याण निर्माण, जो सात लोक का कल्याण मार्ग है, वो खाली करा के जा रहे हैं। प्रधानमंत्री बदलेंगे, ज़रूर जाएँगे।
प्रधानमंत्री कौन बनेगा? आखिरी सवाल।
प्रधान
कौन बनेगा प्रधानमंत्री? सबसे बड़ा सवाल।
प्रधानमंत्री नहीं बनेगा, इस बार प्रधानमंत्री हर युवा बनेगा, जिसे रोज़गार नहीं मिला है। हर वो गरीब बनेगा जिसे रोटी नहीं मिली है। हर वो आदमी बनेगा जिसे पाँच किलो राशन के अंदर बहला दिया गया है। इस बार प्रधानमंत्री कोई एक आदमी नहीं बनेगा, पूरी भारत की सरकार बनेगी, पूरे भारतवासी बनेंगे।
एक बार मोदी जी को ले आइए, सब कुछ चंगा कर देंगे सर।
सब कुछ चंगा कर ही रखा है ना देश में, सब कुछ चंगा तो कर ही रखा है। आज किसानों पर लाठियाँ पड़, पड़ रही हैं, उन्हें वोटर वोटर कैनन, आँसू गैस के गोले, न जाने क्या।
अरे वो किसान नहीं, फर्जी किसान है, ऐसा बीजेपी वाले कहते हैं।
अरे आप लोगों के खिलाफ जो भी आवाज़ उठा दे वो व्यक्ति फर्जी है इस देश में। और ये आप लोगों को भी लगने लग गया है, मतलब कि आप किसान को किसान नहीं मानते, महिलाओं को महिलाएँ नहीं मानते, आप किसको क्या मानते हैं फिर बता तो दीजिए कम से कम उन किसानों को।
कंगना रनावत तो कहती हैं कि मोदी जी की छवि पर हम लोग जीत जाएँगे।
उन आप किसी शिक्षाविद की बात कर लीजिए, कहाँ कंगना रणावत की बातें कर रहे हैं आप? आजकल मुझे
ऐसा सभी महिला है, ऐसा सभी महिला है।
मुझे पता है आजकल उसको टिकट मिल गई तो आप लोगों के लिए स्टार वही बनी हुई है, आप लोगों को उससे ऊपर कुछ दिखता नहीं है। अगर भाजपा टिकट ना देती तो आप कंगना रणावत का नाम तक नहीं पहचानते, लेकिन भाजपा ने टिकट दे दी, भाजपा आपकी जेबें भरी रखती है, तो आपको कंगना रणावत ही आजकल देवी लग रही है।
कंगना रनावत संसद में जब पहुंचेगी तो संसद का भी उद्धार हो जाएगा।
<laughs> अरे संसद में महाराज ऐसे लोगों को पहुँचा के आप क्या संसद को क्या बनाना चाह रहे हो? सर्कस खाना बनाना चाह रहे हो क्या कोई?
अच्छा वो सर्कस करती है, महिला का अपमान कर रहे हैं आप, कांग्रेसी हमेशा महिलाओं का अपमान करते हैं।
शाबाश, इसको मतलब महिलाओं के बातें सुनिए।
बातें सुनिए उनकी। आप एक काम कीजिए, उनकी जो टेप है वो लगातार चलाइए।
देश आज़ाद कब हुआ था बताइए आप?
वो तो अब क्या ही बताएँ, उन, उन
नहीं आप बताइए देश कब आज़ाद हुआ था? अच्छा आप तो कांग्रेसी हैं, आज आज़ाद भारत का पहला प्रधानमंत्री कौन था बताना?
हम तो हम तो उन्नीस सौ सैंतालीस का मानते हैं, पर आप आप नहीं, आज़ाद भारत का <laughs> पहला प्रधानमंत्री।
नेहरू जी थे।
हाँ, नेहरू जी थे, नेहरू जी थे।
सुभाष चंद्र बोस, मैंने कंगना रनौत की वीडियो देखी है सुभाष सुभाष चंद्र
और सही रूप से देश में आज़ादी कब आई?
बोस 2014 में।
अब कंगना रनावत जी ऐसे लोग जब संसद के अंदर जाएँगे तो महँगाई बेरोजगारी पर कैसे आंकलन करेंगे?
अरे मालिक, हमें ये बताओ कि महँगाई,
कंगना रनावत को तो 18 साल अभी आज़ादी मिले ही नहीं हुआ, वो वोट, वोट कहाँ से दे रही है? अब की बार चुनाव क्यों लड़ रही है वो?
चुनाव लड़ने की मैक्सिमम आयु कितनी है ऐसे सांसद की?
कम से कम वो तो तीस वर्ष तो है ही।
तीस वर्ष है।
हाँ,
अब बताइए भैया, वो 18 साल की बिटिया चुनाव लड़ेगी, वैसे गांव के प्रधानी में भी है कि 21 साल से कम का आदमी प्रधानी नहीं लड़ सकता है। अब वो 18 साल की बिटिया किस प्रकार से सांसदी का चुनाव लड़ेगी और इस पूरी बातचीत पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? कुछ लोग हमको गरियाएंगे क्योंकि सुधीर चौधरी और अमित देवगन की हालत हमारे जैसे ही हो गई है कि कितना भी कोई दलाल बोल ले, कितना भी कोई जुतिया ले, फिर वही करते हैं, आएगा तो
इंडिया ही, इंडिया ही
इंसाफ आएगा, इंसाफ आएगा। और मैं इनके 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 चैनल के माध्यम से बोल दूं, इन हाँ इनके चैनल के माध्यम से बोल दूं, गली गली भटकता इस गर्मी से बेहाल बोल रहा हूँ, गली गली भटकता इस गर्मी से बेहाल बोल रहा हूँ, मैं मोदी का पत्रकार बोल रहा हूँ।
आएगा, इंडिया गठबंधन।
हाँ, मैं मीडिया का दलाल बोल रहा हूँ,
मोदी का दलाल बोल रहा हूँ। सीधा बोल दो भैया, मीडिया का दलाल बोल रहा हूँ, क्योंकि आज का जो पत्रकार है वो हमारे जैसे ही मानसिकता, मतलब हम तो बता रहे थे आपको कि ऐसे ही पत्रकार जो होते हैं वो करते हैं।
मीडिया का दलाल बोल रहा हूँ।
शुक्रिया, धन्यवाद।